नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Fact City में। आज हम बात करेंगे इंडिया का एक शहर कानपुर के बारे में। कानपुर इंडिया का एक मेट्रोपॉलिटन सिटी है जो उत्तर प्रदेश राज्य में सिचुएटेड है और ये गंगा नदी के तट पर है। इसकी स्थापना 1803 में हुई थी। कानपुर नॉर्थ इंडिया का प्रमुख फाइनेंशियल और इंडस्ट्रियल सेंटर है। इसकी इस्टेब्लिशमेंट और हिस्ट्री क्या है, चलिए जानते हैं। कानपुर की स्थापना 24 मार्च 1803 को हुई थी और माना जाता है सचिंदी के राजा हिंदू सिंह चंदेल द्वारा इसे स्थापित किया गया था। 18वीं शताब्दी के फर्स्ट हाफ तक कानपुर कई मिलिट्री विलेजेस के कलेक्शन के रूप में जीवित रहा और मई 1765 में अवध अवध के नवाब शुजाउद्दौला को जजमाऊ के पास ब्रिटिशर्स ने हराया था। इस समय से शायद ब्रिटिशर्स ने कानपुर के रणनीतिक महत्व को महसूस कर लिया। यह कानपुर के हिस्ट्री में एक इम्पॉर्टेंट टर्न था। इसके तुरंत बाद ब्रिटिश इंडिया के सबसे इम्पॉर्टेंट मिलिट्री स्टेशन में से कानपुर बन गया। इसके बाद शहर ने अपने जियोग्राफिकल एरिया और कल्चर में कई चेंजेस भी देखे। 24 मार्च 1803 को कानपुर को एक डिस्ट्रिक्ट के रूप में डिक्लेयर किया। कन्हियापुर टू कानपुर। कानपुर के ना, नामों में कई बार बदलाव किया गया है। उसका जिनका प्रोनाउंसिएशन लगभग कानपुर ही होगा, लेकिन स्पेलिंग ज़्यादातर स्पेलिंग में बदलाव किया गया था। कान कानपुर का मूल नाम नाम कन्हियापुर है और समय के साथ कन्हियापुर को कानपुर के रूप में छोटा किया गया। कानपुर के रूप में नाम पाने के लिए इसने लंबा सफ़र तय किया और ओल्ड रेफरेंसेस से ये भी पता चलता है कि कानपुर करना कर्णपुर से लिया गया था और महाभारत के नायकों में से एक यह कर्ण से जुड़ा है। लेकिन 1770 में ब्रिटिशर्स ने कान्हापुर को Cawnpore C A W N P double O R के रूप में नया नाम दे दिया। बार नामों में हुआ बदलाव। इसके बाद 1776 में ब्रिटिशर्स ने इसे एक एक नया नाम दिया, वो भी कौनपुर। उसकी स्पेलिंग कुछ इस प्रकार है, C A U N P O U R. सत्रह सौ पचासी में एक और दिया, C A U N P O R E. अट्ठासी में C A W N P O U R. इस तरह इसके नामों में हुआ बदलाव। फिर एक नया नाम दिया 1790 में K A W N P O R E, Cawnpore. इसके बाद इस शहर ने बहुत सारे बदलाव देखे हैं, लेकिन 1803 में कानपुर को एक ज़िले के रूप में घोषित किया गया। उस समय इसे खानपुर का नाम दिया गया। आज़ादी से पहले शहर की नाम की स्पेलिंग 11 बार बदली गई है और वो स्पेलिंग कुछ इस प्रकार है, आप देख सकते हैं। अट्ठारह के बाद कानपुर का विकास और भी अभूतपूर्व था। अट्ठारह में शहर शहर को कानपुर के रूप में संक्षिप्त किया गया, जो कई वर्तनी परिवर्तनों के बाद 1948 में कानपुर बन गया। कानपुर को और किन नामों से जाना जाता है? Industrial city of the country, Manchester of the North India, commercial capital of Uttar Pradesh. पे घूमने के लिए कौन-कौन सी जगहें हैं, चलिए इनके बारे में बात करते हैं। कानपुर का एलन फॉरेस्ट जू, जो कानपुर का जियोलॉजिकल पार्क के नाम से भी जाना जाता है और ये सबसे बड़ा ओपन ग्रीन स्पेस है कानपुर का। जू की स्थापना एक बॉटनिस्ट और इन ब्रिटिश इंडिया सिविल सर्विस के सदस्य सर एलन ने की थी। इसे इसे 1971 में कॉमन पीपल के लिए ओपन किया गया था। इसके ग्राउंड में एक लेक और एंशिएंट ट्री से भरा जंगल है। यह चिड़ियाघर मैमल्स की एक विस्तृत सीरीज का घर है। यह है कानपुर का memorial church. Kanpur memorial church को मूल रूप से आल साउल्स कैथेड्रल कहा जाता है, जो 1875 के मूवमेंट में मरे ब्रिटिश लोगों के सम्मान में बनाया गया था। इसका डिज़ाइन वाल्टर ग्रैंडविले के द्वारा किया गया है। चर्च के सेंटर में बैरोन कार्लो मारोचेटी द्वारा डिज़ाइन की गई एंजल की एक खूबसूरती से नक्काशीदार आकृति मिलेगी। जेके टेम्पल। जेके टेम्पल का पूरा नाम जुग्गीलाल कमलापत टेम्पल है, जिसे श्री राधा कृष्णा मंदिर के नाम से भी जाना जाता है। टेम्पल में अलग-अलग पांच टावर में पांच मंदिर हैं और मुख्य मंदिर में भगवान राधा कृष्ण को डेडिकेटेड है, जबकि अन्य लक्ष्मी नारायण, अर्धनारीश्वर, नामदेश्वर और हनुमान की मूर्तियों से युक्त हैं। यह है कानपुर का जजमऊ इलाका। कानपुर अपने बेहतरीन प्रोडक्ट्स और जेन्युइन leather के लिए जाना जाता है। यह गंगा नदी के तट पर तट पर स्थित है। जजमऊ कानपुर का एक बहुत ही पुराना इंडस्ट्रियल उपनगर है। आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया द्वारा यहाँ की गई खुदाई से पता चलता है कि यह सभी 1300 से 1200 ईसा पूर्व से होगा। यहाँ सचमुच 1000 अलग-अलग टैनरीज मिलेंगे जो leather इंडस्ट्रीज के डेली वर्किंग्स को समझाती हैं। यह है कानपुर का मोती झील। झील कानपुर के बेना झाबर एरिया में स्थित है और ये पीने के पानी के लिए कानपुर का एक आवश्यक रिजर्वायर भी है। झील के पास एक गार्डन और एक चिल्ड्रन पार्क है जो इसे फैमिली पिकनिक के लिए अट्रैक्शन सेंटर बनाता है। ब्रिटिश इरा के दौरान इसे स्थापित किया गया था और मोती झील वहाँ के स्थानीय परिवारों के लिए एक लोकप्रिय मनोरंजन क्षेत्र के रूप में काम करता है। यह है कानपुर का कमला रिट्रीट। कमला नेहरू रोड पर स्थित कमला रिट्रीट सिंघानिया ग्रुप के द्वारा ओन की गई एक भव्य संपत्ति है। यह मैदान पूरी तरह से सुरम्य पार्क लॉन्स को समेटे हुए है, जो एक आइडियल पिकनिक स्पॉट बनाता है। रिट्रीट में कैनाल की एक सीरीज भी शामिल है, जहां टूरिस्ट नाव की सवारी का आनंद ले सकते हैं, जिसके दोनों ओर ब्यूटीफुल ग्रीनरी है। इसका प्रमुख अट्रैक्शन इसका इम्पल्सिव म्यूजियम है। चूँकि यह प्राइवेट प्रॉपर्टी है, इसलिए प्रवेश करने से पहले डीएम प्रशासन से पूर्व अनुमति आवश्यक है।
यह है कानपुर का बिठूर वाला इलाका। बिठूर कानपुर से लगभग 23 किलोमीटर दूर स्थित है, जिसे कभी ब्रह्मवर्त के नाम से जाना जाता था। हिंदू धर्म और एंशिएंट हिस्ट्री दोनों के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट प्लेस है। किंवदंती किंवदंती ऐसी बात जो जिसे पहले से सुनते चले आए हों, उन्हें किंवदंती कहा जाता है। और बारे में किंवदंती है कि भगवान विष्णु द्वारा ब्रह्मांड के विनाश और आकाश गंगा के पुनर्निर्माण के बाद भगवान ब्रह्मा ने बिठूर को अपने निवास स्थान के रूप में चुना और यहाँ यज्ञ किया और इस शहर का नामकरण ब्रह्मवर्त किया। यह अठारह के रिवोल्ट सेंटर में से एक था। बिठूर ब्रह्मवर्त घाट और वाल्मीकि आश्रम जाने वाले तीर्थयात्रियों के लिए एक बड़ा अट्रैक्शन का सेंटर है। कानपुर में कुछ ऐसे प्लेसेस जहां आपको ज़रूर जाना चाहिए। यह है कानपुर का इस्कॉन मंदिर, theme park, green park stadium, अब यहाँ जैन ग्लास मंदिर, फूल बाग और कानपुर म्यूजियम, नाना राव पार्क में ठग्स के लड्डू, leather प्रोडक्ट और IIT KANPUR बहुत ही ज़्यादा famous हैं। Interesting facts about Kanpur. Kanpur leather और टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज़ के लिए famous है। 2018 में WHO द्वारा कानपुर को वर्ल्ड के वर्स्ट एयर पॉल्यूशन वाला शहर माना गया था। कानपुर में भारत का दूसरा सबसे पुराना गोल्फ कोर्स है और कानपुर में DRDO जैसा संगठन जो भारत को गौरवान्वित करता है। यहीं पर विश्व की सबसे प्रसिद्ध मिल लाल इमली है, जो अब बंद हो चुकी है। इसके अलावा कई जूट मिल और कढ़ाई मिल भी यहीं पर हैं। भारत, यह भारत का बारहवां सबसे अधिक पॉपुलेशन वाला शहर और ग्यारहवां सबसे अधिक पॉपुलेशन वाला शहरी समूह है। भारत की नौवीं सबसे बड़ी शहरी अर्थव्यवस्था भी है और दसवां सबसे अधिक आबादी वाला महानगरीय क्षेत्र भी है। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।